Welcome to Radon Entertainment. मैं हूं आपकी दोस्त, आपकी होस्ट रोजी अली। मौत एक ऐसी सच्चाई और एक ऐसा सवाल है जिसे हम झुटला नहीं सकते। एक ना एक दिन ये मौत हम सभी को आनी है और हम सभी को इस शरीर को छोड़कर ऊपर जाना होगा। शास्त्र हो या विज्ञान, इसको सभी मानते हैं, लेकिन कई सारे ऐसे लोग हैं जो ये जानना चाहते हैं कि मौत के वो अंतिम क्षण कैसे होते हैं जब इंसान इस दुनिया को अलविदा कह रहा होता है। हालांकि इस बात को हम सभी एक पक्के सबूत के तौर पर तो नहीं कह सकते, क्योंकि मौत आएगी हम सभी को, लेकिन बताने के लिए हम इस धरती पर नहीं रहेंगे। लेकिन फिर भी दुनिया में कुछ ऐसे लोग हैं जो कि मौत को धोखा देके, चकमा देकर वापस आए हैं और उन्होंने अपने अनुभव साझा किए हैं। आज हम आपको कुछ ऐसा ही बताने जा रहे हैं। आज हम आपको बताएंगे कि जब इंसान मर रहा होता है तो उसे क्या दिखाई देता है, उसे क्या सुनाई देता है और वो उस वक्त क्या महसूस कर रहा होता है और उसके दिमाग में किस तरह के सवाल चल रहे होते हैं। चलिए आपको मौत के उन अंतिम पलों के बारे में बताते हैं जो हम सभी के सामने आएंगे और इनसे हम सभी गुजरेंगे, लेकिन उस वक्त कैसा लगता होगा आज इस वीडियो में हम यही जानेंगे।
मौत कैसी होती है, किस्से कहानियों में हमने पढ़ा है। मौत हसीन होती है, मौत वो महबूबा है जिसे एक ना एक दिन मिलन हो ही जाता है। हम उसे चाहें भी तो नहीं टाल सकते। मौत के आ जाने के बाद सभी दुखों का अंत हो जाता है। मौत हमें हमारे शरीर से मुक्ति दिलाकर एक नई शुरुआत की ओर ले जाती है। पता नहीं ये बातें किसी ने कब कही होंगी या किस किस ने क्यों कही होंगी, पर कुछ लोगों के अनुभवों को जानकर तो यही लगता है कि मौत बेहद हसीन है। नज़दीक से मौत को महसूस करके मौत के मुंह से लौट कर आए लोगों ने कई बार अपने अनुभव को साझा किया है। मरते वक्त कुछ महसूस ही नहीं होता, बस अंधेरा छा जाता है और आपके दिमाग में कुछ भी ख्याल नहीं होता। साथ ही ये भी लोग कहते हैं कि अंधेरा छाने के बाद ऐसा लगता है जैसे कि आप कभी होश में नहीं आने वाले हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मौत से पहले इंसान को एहसास होने लगता है? मगर क्या ये सच है? अगर हाँ, तो उसके बाद क्या है? स्वर्ग और नर्क क्या है? इंसान मोक्ष की प्राप्ति कैसे करता है? और सबसे बड़ा रहस्य ये है कि मरने से पहले इंसान देखता क्या है। अक्सर लोग बहुत सारी बातें करते हैं कि मरने से पहले ही अंदाज़ा लग जाता है कि वो जाने वाले हैं। मौत एक बहुत ही रहस्यमय घटना है जिसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन ज़्यादातर लोग ये बता पाते हैं कि मरने से ठीक पहले उन्हें क्या दिखाई दे रहा है।
एक शोध में भी इस चीज़ का खुलासा हुआ है कि लोग मरने से ठीक पहले क्या देखते हैं और किसे देखते हैं। मरने से पहले कई तरह के विजन देखते हैं और धुंधली सी परछाइयाँ दिखाई देती हैं। ऐसा बताया जाता है कि लोगों को मरने से पहले जिस कमरे में वो होते हैं वहाँ के कोनों में परछाइयाँ दिखाई देती हैं। इन परछाइयों में कुछ लोग अपने नज़दीकी लोगों को महसूस करते हैं या फिर अपने किसी प्रिय मित्र व्यक्ति की परछाई उन्हें नजर आती है। किसी को बीमार पिता भी दिखाई देते हैं। विज्ञान के मुताबिक व्यक्ति जब मौत के करीब पहुंचता है तो अपनी नाक देखने में असमर्थ होने लगता है, क्योंकि उसकी गर्दन अकड़ने लगती है और वो झुक नहीं पाता। तो वहीं अध्यात्म कहता है कि जब किसी व्यक्ति का अंतिम समय आता है तो उसे अपने आसपास मर चुके परिजनों के होने का एहसास होता है। कहते हैं जब व्यक्ति आखिरी सांसें लेने वाला होता है उससे पहले व्यक्ति की आंखें ऊपर की ओर मुड़ने लगती हैं। कहते हैं जब व्यक्ति को चांद सूरज की रोशनी ना दिखाई दे और उसे हर समय आग का भ्रम हो तो समझे कि उसका अंतिम समय करीब है। ऐसे समय में व्यक्ति को आसमान का रंग लाल दिखाई देता है, उसे रंगों का भ्रम होने लग जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार व्यक्ति के अंतिम समय उसकी परछाई तक उसका साथ छोड़ देती है। उसकी परछाई तेल, पानी या रोशनी में नहीं दिखाई देती। रिसर्च के अनुसार मरते समय पहले शरीर से अजीब सी गंध आने लग जाती है, क्योंकि मौत से छह महीने पहले ही व्यक्ति की नाक, मुंह और जीभ पत्थर की तरह कड़े होने लगते हैं। माना जाता है कि जब व्यक्ति मरने वाला होता है तब उसे अपने सभी अच्छे बुरे कामों की याद आने लगती है। इस दौरान उसे पछतावा भी होता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार जो लोग जीवन में अच्छे काम करते हैं उन्हें जिंदगी के आखिरी समय एक सुनहरा सा प्रकाश दिखाई देता है और वो खुद को उस रोशनी की तरफ बढ़ता हुआ पाते हैं। इन सभी अनुभवों को उन लोगों ने साझा किया है जो किसी न किसी तरीके से मौत को चकमा देकर जिंदगी में वापस आए हैं। आखिर मौत को किसी ने महसूस तो नहीं किया है, वो बात अलग है कि मौत आनी हम सभी को है, लेकिन आने के बाद हम ये नहीं बता पाएंगे कि मौत का अनुभव कैसा होता है।
इस वीडियो के ज़रिए आपके मन में चल रहे काफ़ी सवालों का जवाब तो आपको मिल ही गया होगा, क्योंकि ये बात कई जगह लिखी हुई है, कई जगह आपने ये सुना होगा और शायद इसमें सच्चाई भी है। बाकी मौत के बाद कैसा लगता है और मौत से पहला कैसे लगता है वो तो एक ना एक दिन हम सभी को महसूस करना ही है। अगर आपने हमारे चैनल Radon Entertainment को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ नीचे लगी घंटी को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। इसके साथ साथ हमारी वीडियोस को शेयर, लाइक करना ना भूलें।